नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है सुबह सुबह के इस खास झकझोर देने वाले कार्यक्रम ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. नए सवेरे, नए जोश, नई उपलब्धियों के साथ हाजिर हो जाता हूं। मित्रों, ज्योतिष के द्वारा जो मार्गदर्शन आपको प्राप्त होता है वह एक पिता की भांति होता है। जैसे आपका पिता आपके लिए सबसे बड़ा शुभेच्छु है, उसी प्रकार ज्योतिष विद्या, ज्योतिष रूपी विशिष्ट ज्ञान, यह विज्ञान हमारा पिता है। इतना सत्य है जितना कि सूरज का पूर्व में उदय होना। तो इस सच रूपी गंगा में ज्ञान की डुबकी लगाने के लिए आप सब हमसे जुड़ जाते हैं। भाद्रपद माह कृष्ण पक्ष द्वादशी तिथि है। पूरे दिन और रात चंद्रमा मिथुन राशि में, नक्षत्र पुनर्वसु, योग रहेगा सिद्धि। तदनुसार दिनांक 27 अगस्त दिन मंगलवार, राहु काल का समय दोपहर 3 बजे से 4:30 तक। भैया ये बुरा समय होता है, इसको आप अवॉइड किया करें। इसमें कोई भी नए और शुभ काम का आरंभ न करिएगा। और गुलिक काल का समय होता है दोपहर 12 बजे से 1:30 तक, सब कुछ किया जा सकता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष से लेकर के मीन तक आज का पूरा दिन कैसा बीतने वाला है। और हाँ, अहमदाबाद में आज, कल, परसों 27, 28, 29 अभी भी समय है, जल्दी से फोन करके अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। 9560447000 ये नंबर है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के राशिफल की और बताते हैं सबसे पहले मेष राशि वालों का आज का दिन कैसा बीतेगा। 27 अगस्त मंगलवार, मेष राशि, पढ़ाई में खूब मन लगाएंगे और आज मेहनत का फल मिलेगा। शिक्षा क्षेत्र में आपको लाभ के नए अवसर मिल रहे हैं। शिक्षा क्षेत्र आपका बहुत अच्छा चलेगा। बिजनेस के लिए आज थोड़ा सा मशक्कत करना पड़ेगा। व्यापार में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। व्यापारिक दृष्टिकोण से थोड़ी सी परेशानियां रहेंगी। बिजनेस को लेकर के आप बिल्कुल स्ट्रांग बनिएगा आज। प्राइवेट सेक्टर मेष राशि 27 अगस्त मंगलवार, मामला यहाँ पे टफ रहेगा। बॉस के साथ नोकझोंक हो सकता है, किसी दोस्त यार के साथ कुछ विवाद की स्थिति आ सकती है। दिनांक 27 अगस्त गवर्नमेंट सेक्टर आज सावधान रहने का है। मामला टफ सिचुएशन से बीतेगा। आज नौकरी पर आंच आ सकती है। पति पत्नी के बीच तालमेल बहुत अच्छा रहेगा। समस्याओं से दूरी अपने आप बनती जाएगी। एक अच्छी मजबूती आपको प्राप्त होगी और सकारात्मक भी रहेंगे आप। दिनांक 27 अगस्त लव लाइफ अद्भुत स्थिति रहेगी। एक नया आयाम छूने जा रहे हैं। सकारात्मक रहेंगे, समस्याओं से बाहर निकलेंगे। 27 अगस्त स्वास्थ्य, आज का दिन डिप्रेशन की भेंट चढ़ने से बच जाएगा। दवाइयां सूट करेंगी, ऑपरेशन सक्सेसफुल होगा। उपाय क्या करना चाहिए आज? आज किसी जरूरतमंद को कुछ श्रद्धापूर्वक खाने के लिए प्रदान करिएगा। क्या नहीं करना है आज? बड़ों से बदजुबानी नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत 51, 51। वृषभ राशि, मन थोड़ा सा व्याकुल रहेगा, पढ़ाई में कम मन लगेगा। आज दोस्तों के साथ कुछ विवाद पैदा हो सकता है। विद्यार्थियों में, विद्यार्थी जीवन में अगर दोस्त आपके हैं, व्यापार ठीक ठाक चलेगा। 27 अगस्त को कुछ अच्छा फायदा होने जा रहा है और हो सकता है आज कोई बड़ा वर्क ऑर्डर भी आपको मिले। आज प्राइवेट सेक्टर थोड़ा सा टफ स्थिति में आएगा, थोड़ा तनावपूर्ण स्थिति आ सकती है। दोस्त यार में आज कुछ विवाद की स्थिति पैदा हो सकती है। कहीं पर कुछ लेन देन का भी आज मामला फंस सकता है। 27 अगस्त मंगलवार, वृषभ राशि। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए आज प्रमोशन के चांसेस रहेंगे। बॉस आपकी प्रसन्न रहेंगे आज। आज हो सकता है कुछ महिला बॉस विशेष कुछ फायदा दे दे। अधूरे प्रस्तावों से आज प्रसन्नता मिलेगी, बाहर निकलेंगे। मानसिक स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, स्वयं को आज मजबूत बना पाएंगे आप। गवर्नमेंट सेक्टर और फिर लव लाइफ और मैरिड लाइफ। लव लाइफ और मैरिड लाइफ दोनों में आज तनाव कुछ पैदा हो सकता है महिलाओं की तरफ से, खासतौर पे जो वृषभ राशि की महिलाएं हैं। थोड़ा सा स्वास्थ्य को लेकर के भी आज रिलेशनशिप में प्रभाव पड़ सकता है। आज प्रेमी जोड़े शादी की चर्चा न करें तो बेहतर है। स्वास्थ्य, गर्दन की समस्या कुछ, दांतों की समस्या कुछ उलझाएगी। दोपहर के बाद 60+ एज वालों के हड्डियों में भी कुछ दर्द हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? आज के दिन किसी ज़रूरतमंद को हरी सब्जी दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज स्वयं से किसी से कुछ मांगना नहीं है। सफ़ेद रंग शुभ है, 60% का भाग्य आपके साथ है। मिथुन राशि, मामला थोड़ा सा टफ पुनर्वसु नक्षत्र के कारण होगा। पढ़ाई में बिल्कुल मन नहीं लगेगा।
नए विवादों को जन्म मिलेगा। कुछ विवाद आपके द्वारा भी शिक्षा क्षेत्र में पैदा किए जा सकते हैं। 27 अगस्त मंगलवार, मिथुन राशि, बिजनेस। आज धन का लाभ मिलेगा, नया निवेश फायदा देगा। जमीन जायदाद में कहीं निवेश करने के लिए भी विचार कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर, नौकरी में आज उलझनें बढ़ सकती हैं। कुछ लेन देन को लेकर आक्षेप आज आप पर आ सकता है। महिला बॉस से आरोप प्रत्यारोप में उलझना ठीक नहीं है। गवर्नमेंट सेक्टर, समय अनुकूल रहेगा, वाहन सुख की प्राप्ति होगी। आज बॉस पीठ थपथपा सकता है। कुछ बड़ी जिम्मेदारी बड़े भांति ढंग से अच्छी तरीके से निभाएंगे आप, भली भांति निभाएंगे। दाम्पत्य जीवन, आज धड़कनों को थामने का दिन है। बहुत पुराना विवाद समाप्त हो जाएगा। आर्थिक मजबूती रहेगी। ससुराल से रिश्ता मधुर होगा। लव लाइफ आज थोड़ा ठीक नहीं है। एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगेंगे। आशंकाओं में रिश्ता आज उलझ जाएगा, सावधान रहिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज जुकाम बुखार परेशान करेगा। कुछ मौसम पानी का हेर फेर भी उलझाएगा। क्या उपाय करना है आपको आज? किसी जरूरतमंद छोटे से बच्चे को कुछ पाठ्य सामग्री दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? अपने मन से किसी के घर का भोजन मत करिएगा। बैंगनी रंग शुभ है। 43% का भाग्य आपके सानिध्य में है। कर्क राशि, 27 अगस्त मंगलवार, पढ़ाई लिखाई बेहतरीन चलेगी। शिक्षा में आ रही बाधाएं सदा के लिए दूर हो जाएंगी। मन खूब लगेगा। बिजनेस टफ सिचुएशन है, अच्छा नहीं चल रहा है। निवेश का कुछ हानि प्रतिशत आपके सामने आएगा, घाटा होगा। विदेश में कुछ धन फंस सकता है, कोई आज चीट कर सकता है। प्राइवेट सेक्टर अच्छा समय है, नौकरी में प्रमोशन के चांसेज हैं। आज सैलरी भी बढ़ सकता है। बॉस प्रसन्न रहेंगे। बॉस आज बदले भी जा सकते हैं। अब गवर्नमेंट सेक्टर वाले कर्क राशि, आपके लिए समय अनुकूलता लेकर के आया है। वाहन सुख दिलाएगा, रुके धन की प्राप्ति होगी। बच्चों की शादी आज तय होने से मन में प्रसन्नता भी रहेगी। कर्क राशि, दाम्पत्य जीवन मामला ठीक ठीक रहेगा। आज कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है, बाहर खाने पीने का कार्यक्रम बन सकता है। आज बच्चे आप पति पत्नी के बीच पुल का काम करेंगे। कभी कभी कह दूं, कभी कभी पुरुषों को भी समझ लिया करिए। कर्क राशि, लव लाइफ स्ट्रेस पूर्ण है, मतलब स्ट्रेसफुल, स्ट्रेस पूर्ण है। कर्क राशि वालों को आज लव लाइफ में रिस्क नहीं लेना है, ना मिले तो बेहतर है आज, नहीं तो मंगल भारी हो जाएगा। स्वास्थ्य के मसले पर आज नजला जुकाम, दोपहर बाद कुछ खांसी की शिकायत हो सकती है। महिलाओं को आज कुछ गायनी प्रॉब्लम्स भी परेशान करेंगी, नज़रअंदाज मत करिएगा, लेने के देने पड़ जाएंगे। क्या उपाय करना चाहिए? आज घर में चांदी कुछ हो तो उसे छू लीजिएगा एक बार। क्या नहीं करना है? आज लाल रंग नहीं पहनना है, काला रंग शुभ है। 56% का भाग्य आपके साथ है। सिंह राशि, मानसिक शांति मिलेगी, पढ़ाई में मन लगेगा, नई शिक्षा आज आरंभ कर सकते हैं। आज धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। सिंह राशि, सिंह राशि वालों को कुछ स्थितियां सकारात्मक लेकर के चलनी है। मन प्रसन्न रखिएगा, हड़बड़ाहट मत दिखाइएगा। सिंह राशि, आज गवर्नमेंट सेक्टर वालों को नई नौकरी की संभावना बन रही है। आउट ऑफ टर्न प्रमोशन के चांसेज हैं। बॉस प्रसन्न रहेगा, जिम्मेदारियां आप अच्छे से निर्वहन करेंगे। आज का दिन दाम्पत्य जीवन में कुछ टफ स्थिति में आ सकता है। पति पत्नी के बीच विवाद की स्थिति आ सकती है। स्वास्थ्य को लेकर के भी कुछ थोड़े से आप असमंजस की स्थिति में रहेंगे। उपाय क्या करना है बताएंगे, पहले लव लाइफ जान लेते हैं। लव लाइफ में आज स्थिति बहुत अच्छी है, डेट पर जा सकते हैं, शादी की चर्चा फाइनल हो सकती है। मन आपका बिल्कुल एकाग्र होकर के वश में रहेगा। कोई ऐसी स्थिति नहीं आएगी जिसको आप परेशानी के साथ हैंडल करें। आज स्वास्थ्य के मामले में पेट की दिक्कत है और किडनी पेशेंट्स को आज थोड़ा खान पान पर ध्यान देना होगा। क्या उपाय करना चाहिए आज? आज तुलसी के नीचे की मिट्टी से टीका कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है? अपने मन से किसी को उधार नहीं देना है। बैंगनी रंग शुभ है। 57% का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, मन प्रसन्न रहेगा, बड़ी चिंताओं से बाहर निकलेंगे, कुछ स्थितियां बहुत अच्छी रहेंगी। आज पढ़ाई में खूब मन लगेगा। व्यापार अच्छा चल रहा है, व्यापार में आज कुछ निवेश करने का लाभ मिलेगा। कोई बहुत बड़ा मददगार आपके साथ मदद के लिए आगे आएगा। आज मन आपका प्रसन्न रहेगा, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। बिजनेस में नए निवेशक भी मिल सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में प्रमोशन के चांसेस है। बॉस प्रसन्न रहेगा आज, आपकी पीठ थपथपाई जाएगी। कोई बड़ा प्रोजेक्ट आपके द्वारा संपन्न होगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आज थोड़ा सा मनमुटाव की स्थिति है, कुछ कलीग के साथ वैचारिक मतभेद पैदा हो सकता है।
लेन देन आज कम करें तो बेहतर रहेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा चलेगा। पति पत्नी के बीच तालमेल सेटल्ड हो जाएगा। घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। लव लाइफ में स्थिति आज नए की तरफ बढ़ रही है। कोई नया आपके दाम्पत्य लव लाइफ में कोई नया प्रवेश कर रहा है। आज कन्या राशि वालों के लिए लव लाइफ में टफ सिचुएशन क्रिएट हो सकता है। आपका शक सही निकलेगा। स्वास्थ्य, स्किन प्रॉब्लम हो सकता है, फीवर की दिक्कत आ सकती है, घुटने की तकलीफ, अर्थराइटिस वगैरह बीमारी बढ़ सकती है। उपाय क्या करना है आज? आज किसी को हंसाइएगा, मेक एनीवन लाफ। क्या नहीं करना है? जरूर आपके लिए कुछ बड़ा होने वाला है तो ना मत करिएगा आज किसी को। बादामी रंग शुभ है, 50% का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, आर्थिक मजबूती के कारण शिक्षा क्षेत्र में किसी तरह की बाधा नहीं आएगी। शिक्षा क्षेत्र बहुत अच्छा रहेगा। शिक्षा क्षेत्र में आ रही बाधाएं सदा के लिए दूर हो जाएंगी। मन आपका प्रसन्न रहेगा। आज हर लिहाज से आपके लिए सकारात्मक ऊर्जा पैदा हो रही है। तुला राशि, बिजनेस अच्छा रहेगा, व्यापारिक घाटे की भरपाई हो जाएगी। कोई नया आपके बिजनेस में निवेश कर सकता है। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में प्रमोशन के चांसेज हैं। आज डिपार्टमेंटल डेस्क बदल सकता है, कुछ बेहतर होने के योग बन रहे हैं। तुला राशि, मन स्थायित्व की तरफ बढ़ रहा है, बड़ी समस्याओं से बाहर निकलेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशन के चांसेज हैं। आज हो सकता है स्थानांतरण भी हो जाए। परिवार का सानिध्य मिलेगा, बच्चों के प्रति दायित्व पूर्ण हो जाएंगे। आज तुला राशि वालों को गवर्नमेंट सेक्टर में धन का भी लाभ हो रहा है। मकान चेंज भी कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पति आज विश्वास करेगा आप पर और आपके भी लिए समर्पण की वेला है। पुराने किसी भी गिले शिकवे को आज भूलने का दिन आ गया है। लव लाइफ, ब्रेकअप के चांसेस हैं, सावधान रहिएगा। तुला राशि की महिलाएं, लड़कियां सावधान ज़्यादा रहें। आप धोखे में हैं, धोखा दिया जा रहा है, भंडा फूटेगा। स्वास्थ्य के लिए आज थोड़ा सा ब्रेन की दिक्कत है, न्यूरो प्रॉब्लम हो सकता है और आंखों की तकलीफ भी दिखाई दे रही है। क्या उपाय करना चाहिए आज?
आज चने की दाल का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज किसी बच्चे से झूठ नहीं बोलना है। हरा रंग शुभ है, 58% का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, आज शिक्षा में खूब मन लगेगा, पढ़ाई अच्छी चलेगी, नई जगह पे एडमिशन के लिए विचार किया जा सकता है। बिजनेस में कुछ टफ सिचुएशन आ रहा है, व्यापार आज कुछ घाटे की तरफ बढ़ रहा है। नए व्यापार के लिए अभी समय अनुकूल नहीं है, बिल्कुल रुक जाइएगा। वृश्चिक राशि, 27 अगस्त मंगलवार, प्राइवेट सेक्टर जू करके बढ़ेंगे, समस्याएं सदा के लिए दूर हो जाएंगी। आज प्राइवेट सेक्टर में तूती बोलेगी, एक बहुत मजबूत स्थिति आपकी आ रही है। वृश्चिक राशि, धन का लाभ मिलेगा, मानसिक प्रसन्नता रहेगी। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए प्रमोशन के लिए आज थोड़ा सा रुकने का समय है, नहीं है ठीक दिन, थोड़ा ईगो अपना कंट्रोल करिएगा। अचानक से किसी से उलझना भारी पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, दाम्पत्य जीवन में समस्याएं दूर हो चुकी हैं, हर प्रकार से एक दूसरे का साथ रहेगा और सानिध्य का जो लेवल है वो बढ़ता जाएगा। लव लाइफ बिल्कुल बैलेंस रहेगा, कोई समस्या नहीं आएगी। एक दूसरे को समझना शुरू किए हैं जिस चीज़ का आपको इंतजार था। स्पेस देना बहुत जरूरी होता है, है ना। अब <laughs> क्यों क्यों मुड़िया बैठ जाई तो भूत जो मुड़िया बाय वो तो उतरी जाई ना। अरे प्यार के भूत चढ़त है ना, तो मुड़िया पर रहत है। अब क्यों कपारे बैठ गया आई के, स्पेस नहीं है। कपार पे बैठना का मतलब हुआ 24 घंटा शक करना। वृश्चिक राशि, स्वास्थ्य, आंख और पेट की समस्या आज परेशान करेगी। क्या उपाय करना है? आज किसी जरूरतमंद को फल दे दीजिएगा, सेब वगैरह। क्या नहीं करना है? मात्रा आपकी मर्जी है। क्या नहीं करना है आज? आज गुस्सा नहीं करना है। ऑरेंज कलर शुभ है, 55% का भाग्य आपके साथ है। धनु राशि, कोई बड़ा काम आज उलझने के कारण पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। कुछ इमोशनल पार्ट भी आज आपका पेनफुल रहेगा, प्रेम मोहब्बत वाला, अपोजिट सेक्स से अट्रैक्शन वाला। धनुराशि, दिनांक 27 अगस्त मंगलवार, बिजनेस बहुत टफ सिचुएशन में है व्यापार, सावधानी के साथ कदम बढ़ाइएगा, समय अनुकूल नहीं है, बिजनेस में दिक्कत आ सकती है। प्राइवेट सेक्टर मामला ठीक ठीक रहेगा, धन का लाभ होगा, रुके काम बन जाएंगे, प्रसिद्धि के योग बन रहे हैं, आर्थिक मोर्चे पर आज मजबूती रहेगी। गवर्नमेंट सेक्टर, वाहन का सुख मिल रहा है, जमीन के विवाद से मुक्ति मिलेगी, बच्चे की शादी तय होने की खुशी चेहरे पे झलकेगी, मिठाई खाने के अवसर मिलेंगे। धनुराशि, दाम्पत्य जीवन समय अनुकूल रहेगा, लाभ के अवसर बनेंगे, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। धनुराशि, लव लाइफ टफ सिचुएशन है, ब्रेकअप के चांसेस फिर से बन रहे हैं। अविश्वास रिश्ते की कैंची है, काट देगा। स्वास्थ्य, एड़ियों में समस्या रहेगी, लीवर और पैनक्रियाज की प्रॉब्लम हो सकती है। शुगर आज बहुत तेजी से बढ़ जाएगा। उपाय क्या करना है? हरी सब्जियों का दान शुभ होगा। क्या नहीं करना है? किसी भी कीमत पर आज नॉनवेज मत टच करिएगा। पीला रंग शुभ है, 61% का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, आर्थिक स्थिति मजबूती के साथ आपको शिक्षा में उन्नति दे रही है। समस्याएं सदा के लिए दूर हो रही हैं। व्यक्तिगत तौर पर आज मजबूत महसूस करेंगे। व्यापार आज अच्छा चलेगा, व्यापार में हो रहे घाटे की भरपाई होगी, लाभ के अवसर मिलेंगे, बाहर से कुछ निवेशक मिल सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में प्रमोशन के चांसेज हैं। आज इमीडिएट बॉस प्रसन्न रहेगा। जो पैसे का हिसाब किताब गड़बड़ाया था दूर हो जाएगा। गवर्नमेंट सेक्टर, लाभ की चांसेस यहां भी बहुत अच्छे हैं। समय अनुकूलता लेकर के आया है, समस्याओं से बाहर निकलेंगे, धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। मकर राशि, आज का दिन आपके लिए बेहद सकारात्मक है। आज लव लाइफ और मैरिड लाइफ बैलेंस रहेगा। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर वाले आज सेफ रहेंगे। मानसिक रूप से आज शांति मिलेगी। कहीं क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के भी योग बन रहे हैं। दोनों जगह बता रहा हूं, लव लाइफ और मैरिड लाइफ में। स्वास्थ्य के मसले पर आज कुछ गुप्त रोगों की संभावनाएं बन रही हैं। पाइल्स वगैरह की जिसको शिकायत होगी आज परेशान रहेंगे। क्या उपाय करना चाहिए आज? आज सफेद वस्त्र धारण करें। क्या नहीं करना है? तेल मसाला आज बिल्कुल नहीं खाना है। सफेद रंग की शुभता है। 50% का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, रुके काम आपके बन जाएंगे। पढ़ाई खूब मन लगाकर करेंगे। शिक्षा क्षेत्र में बड़ी समस्याओं से बाहर निकलेंगे। पढ़ाई पूर्णता की तरफ जा रही है। बिजनेस अच्छा चलेगा, निवेशक मिलेंगे, धन का लाभ हो रहा है, फैलाव दे सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर, नौकरी में प्रमोशन के चांसेज हैं। नई नौकरी की संभावना बन रही है। इंटरव्यू के लिए कॉल आ सकती है। आज छुट्टी ना लीजिएगा। गवर्नमेंट सेक्टर, समय बहुत अनुकूल है। पढ़ाई लिखाई और घुमाई सब बैलेंस बना रहेगा। कहीं आप विभाग की तरफ से भेजे जा सकते हैं। आज बॉस बहुत प्रसन्न रहेंगे। वाहन का सुख मिल रहा है। दिनांक 27 अगस्त कुंभ राशि, दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच कुछ ऐसे तालमेल भी बैठेंगे जो बहुत समय से आपके लिए परेशानी का सबब बन रहे थे। मन प्रसन्न रहेगा, दाम्पत्य जीवन अच्छा चलेगा। लव लाइफ आज झगड़ा लड़ाई होने की संभावना है। कुछ लेन देन अगर लव लाइफ में किए तो रिश्ता खत्म हुआ। भले ही लड़की एक तरफा प्यार करती है, पैसे देती, लड़का नहीं करता है, रिश्ता पैसे की वजह से खत्म हो जाएगा। स्वास्थ्य, हड्डियों की दिक्कत है, बैक की प्रॉब्लम रहेगी। आज जिसको एपिलेप्सी वगैरह की शिकायत है, परेशानी हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? आज कुंभ राशि वालों को भगवान शिव की शरण में रहना चाहिए। ओम नमः शिवाय। क्या नहीं करना है आज? ओवर एक्सपेंस नहीं करना है। पीला रंग शुभ है, 65% का भाग्य आपके साथ है। The last one, mean राशि। खूब मन लगा करके पढ़ाई होगी, धन का लाभ मिलेगा, रुके काम बन जाएंगे, मानसिक मजबूती रहेगी। इधर का उधर करना थोड़ा सा आपको बंद करना पड़ेगा। मीन राशि, उपाय क्या करना चाहिए बताएंगे। व्यापार, स्थिति अच्छी रहेगी। दोपहर के बाद कुछ नया एग्रीमेंट हो सकता है। बिजनेस में आज प्रॉफिट के चांसेस ज़्यादा है। विदेश से भी शुभ अवसर की प्राप्ति होगी। मीन राशि 27 अगस्त मंगलवार, प्राइवेट सेक्टर, नौकरी में आज नुकसान हो सकता है, विवादों में उलझ सकते हैं। कुछ समस्याएं गंभीर आपके लिए परेशानी का सबब बनेंगी। सावधानी के साथ कदम बढ़ाइएगा, बेहतर रहेगा। स्वास्थ्य बताएंगे पहले। गवर्नमेंट सेक्टर, स्थिति बहुत अच्छी है, प्रमोशन के चांसेस हैं। रुका हुआ ट्रांसफर आज रिलीज हो जाएगा, परिवार के करीब जाएंगे, संतान गर्व महसूस कराएगा। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी आज मधुरता के साथ रिश्ते को आगे ले जाएंगे। पुरानी समस्याएं दूर हो रही हैं। आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। आज धन का लाभ हो रहा है। पति पत्नी खुश हो जाएंगे, भाई पैसा आ रहा है। थोड़ा सा आप कपड़ों उपड़ों की शॉपिंग कर लीजिएगा आज। आप न लें, श्रीमती जी को दिला दीजिएगा। लव लाइफ, डेट पर जा सकते हैं, दिन अच्छा बीतेगा, एक दूसरे का साथ बना रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन की शिकायत हो सकती है, आंखों की तकलीफ भी कुछ परेशान करेगी। क्या उपाय करना चाहिए आपको? आज के दिन किसी छोटे बच्चे को कुछ खिलौने दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज?
अति विश्वास नहीं करना है। स्लेटी रंग शुभ है, 55% का भाग्य आपके साथ है। चलिए बढ़ते हैं आगे और जानते हैं मेष से लेकर के मीन तक का आज का भाग्याक्षर। लेकिन पहले यह बता देते हैं कि भैया आज पता है कि नहीं हम अहमदाबाद आ गए हैं। जल्दी से व्हाट्सएप करिए 9560447000 और गाजियाबाद मिलने के लिए 29 तारीख से लगातार दिनेशवा का नंबर 9910291850 कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। और अब भाग्याक्षर जान लीजिए। मेष रा अक्षर, वृषभ चा, मिथुन भा अक्षर, कर्क आ, सिंह धा अक्षर, कन्या रा, तुला छोटा अक्षर, वृश्चिक ज, धनु चा अक्षर, मकर शा, कुंभ छोटी ई अक्षर और मीन त आपके अपने भाग्य अक्षर है। सादे कागज पे लिखें और अपने पास रख लें। चलते चलते आज की सक्सेस की, इसको आप एग्जाम टिप की तरह भी यूज कर सकते हैं अगर आज कोई एग्जाम है तो। 3 चुटकी चावल और हल्दी किसी पौधे के नीचे रखते हुए घर से आगे बढ़ जाइएगा, लाभ के अवसर बनेंगे, शुभता आपके साथ जुड़ी रहेगी। Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, प्यार बनाए रखिएगा। और आज बताएंगे आपको, अगर आपके साथ मंगल और शनिचर कुछ ऐसा होता हो, कैसा, जानने के लिए देखिएगा हमारा बेहद खास कार्यक्रम ज्योतिष जरा हटके। फिलहाल के लिए अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, श्री राधे।